नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं present, past and the future का नया एपिसोड। क्लीन चिट हिंदुस्तान के पॉलिटिकल लेक्सिकन का हिस्सा बन गया है। जब देखिए कोई ना कोई किसी ना किसी को देता रहता है। इसी कड़ी में सर्टिफिकेट इशू करने वालों में लेटेस्ट हैं हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी। उन्होंने अभी कुछ दिन पहले संसद के दोनों सदनों में दिल्ली पुलिस की तारीफ की। उन्होंने कहा, उन पर हाल के सांप्रदायिक दंगों को मिसहैंडल करने का आरोप बेबुनियाद है। इन दंगों में 50 से ज्यादा लोग मारे गए और 500 से अधिक लोग घायल हुए। दिल्ली कोई आम शहर नहीं है भारत के किसी रिमोट क्षेत्र में। दिल्ली देश की राजधानी है। महत्वपूर्ण बात यह भी है, दंगे जब भड़के तब अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप शहर में थे। अमित शाह के बयान का विपक्ष ने निंदा की। BJP के नेताओं ने कहा क्रिटिसिज्म एक्सपेक्टेड था, ऑपोजिशन का काम तो सरकार को बस क्रिटिसाइज करना ही है। लेकिन क्या वाकई दिल्ली पुलिस का काम दंगों के दौरान काबिले तारीफ था? क्या पुलिस ने तुरंत और निष्पक्षता से उन दिनों में काम किया था? हमारे साथ आज विभूति नारायण राय हैं। आप लंबे समय तक भारतीय पुलिस सेवा में कार्यरत थे। आप बहुत ऐसे शहरों में पोस्टेड रहे जो सांप्रदायिक दंगों के वजह से कुख्यात माने जाते हैं। राय साहब हिंदी के लेखक भी हैं और 1988 में उन्होंने शहर में कर्फ्यू नाम का एक उपन्यास लिखा था। ये इलाहाबाद में, माफ कीजिएगा, प्रयागराज में दंगों के दौरान उनके अपने एक्सपीरियंसेस की घटनाओं के ऊपर आधारित था। जब मेरठ में 1987 में दंगे हुए थे, एक बहुत बड़ा ग्रूसम इंसिडेंट हाशिमपुरा कॉलोनी में हुआ था। वहां के 42 मुसलमानों का पीएसी ने कस्टोडियल किलिंग्स किया था। राय साहब लंबे वक्त इस केस से जुड़े रहे और 2016 में बहुत चर्चित किताब हाशिमपुरा 22 में the forgotten story of India's biggest custodial killing लिखी थी। हम उनसे सांप्रदायिक दंगों की बात करेंगे, पुलिस आमतौर से किस तरीके से सिचुएशंस को हैंडल करती है।
राय साहब, सबसे पहले तो अमित शाह जी का जो बयान था, दिल्ली पुलिस ने बहुत अच्छा काम किया। आप बहुत सालों से पुलिस की परफॉर्मेंस, पुलिस का जो एक्शन होता है दंगों के दौरान आप ट्रैक करते रहे हैं। आपको उनका बयान और दिल्ली पुलिस की जो भूमिका थी हाल के दिल्ली के दंगों में, उसके बारे में आपकी क्या टिप्पणी है?
देखिए, अमित शाह जी का जो सर्टिफिकेट है वो बड़ा मनोरंजक मुझे इसलिए लग रहा है कि वो सर्टिफिकेट उन्होंने खुद को ही दिया है। मेरा अपना मानना है कि इस समय जो जो हालिया घटनाएं हुई थी दिल्ली दिल्ली में सांप्रदायिक हिंसा की, उस दौरान पुलिस का नेतृत्व पूरी तरह से पंगु था।
जी।
पुलिस तरह पुलिस का नेतृत्व पूरी तरह से किंकर्तव्य विमूढ़, जिसे आप हिंदी में कहें, वो था।
जी।
दरअसल हुआ ये था कि पुलिस हेडक्वार्टर, मेरा ये मानना है कि वो नॉर्थ ब्लॉक चला गया था। सारे बड़े फैसले नॉर्थ ब्लॉक में हो रहे थे। अमित शाह जी और उनके दूसरे जो वहाँ के नौकरशाह सलाहकार हैं, वो सारे फैसले कर रहे थे। तो ये तो एक बड़ी मज़ेदार स्थिति, हाँ, वो सेल्फ सर्टिफिकेशन हो गया।
सेल्फ सर्टिफिकेशन बोल रहे हैं आप।
उनका ये कहना कि छत्तीस घंटे में, अड़तालीस घंटे में दिल्ली पुलिस ने इसे कंट्रोल कर लिया, ये भी शर्मनाक है। उसकी वजह है कि दिल्ली देश की राजधानी, आपने सही कहा, ये कोई छत्तीसगढ़ या झारखंड का कोई दूर दराज का दुर्गम कोई आदिवासी इलाका नहीं है।
बिल्कुल।
यहाँ तो छत्तीस घंटे क्या, यहाँ छः घंटे भी नहीं चलना चाहिए था, ख़ासतौर से तब जबकि दुनिया का एक बहुत ताकतवर इंसान आपके आधे शहर में वो घूम रहा था, आधा शहर दंग, दंगों की आग में झुलस रहा था। तो ये शर्मनाक बात है। मुझे लगता है कि अगर ये ये, ये जो राजनीतिक हस्तक्षेप ना हुआ होता और दिल्ली पुलिस प्रोफेशनल संगठन की तरह काम करती, तो ये दो चार घंटे से ज़्यादा ये नहीं चलना चाहिए था।
हम अगर दिल्ली के दंगों के पीछे की घटनाओं को देखें, दिसंबर के महीने से, बीच दिसंबर, मिडिल ऑफ दिसंबर से कुछ ना कुछ समस्याएं हो रही थी। पहले CAA के खिलाफ आंदोलन चल रहा था जिसकी वजह से प्रोटेस्ट हुए, shaheen bagh में प्रोटेस्ट शुरू हुए, जामिया में पुलिस का अटैक हुआ, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में बाहर के कुछ लोग आए और छात्रों पर और अध्यापकों पर हमला हुआ। ये सब चीज़ें होती रही। उसी बीच में दिल्ली के चुनाव भी हुए। उस चुनाव के दौरान एक खास किस्म का campaign high pitched communally polarised होता रहा। उसी बीच में BJP के कुछ नेताओं ने बहुत प्रोवोकेटिव भाषण दिए और फाइनली जाके ये कहा गया कि अगर पुलिस नहीं खदेड़ेगी तो खुद आम जनता को कॉल दिया गया कि पूर्वी उत्तर दिल्ली में जिस तरह से एक और आंदोलन शुरू करने की कोशिश की गई, तो उस तरह से क्या आपको लगता है कि इस तरह के प्रोवोकेशंस को अलाउ करके पुलिस ने अपना नॉन पार्टीजन रोल अदा किया?
देखिए, पुलिस तो पूरी तरह से पार्टीजन थी, आप इससे समझ सकते हैं। आपने बहुत सारी घटनाओं का उल्लेख किया जो दंगों के तीन चार महीने पहले से शहर में घट रही थी।
जी।
उसमें दो विश्वविद्यालय हैं, एक जामिया मिल्लिया इस्लामिया और एक जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय। दोनों दस ही पाँच किलोमीटर के फ़र्क पे एक दूसरे से मौजूद हैं। दोनों में आप देखिए पुलिस की कार्रवाई एकदम, जिसे आप कह सकते हैं कि Diametrically oppose to each other, एक एक दूसरे से पूरी तरह भिन्न थी। जामिया में पुलिस में ओवर एक्शन ओवर एक्टिव पुलिस दिखाई देती है, जो लाइब्रेरी में घुस के भी छात्रों को पीटने में परहेज नहीं करती। और जेएनयू में जब पूरा देश देख रहा था, टेक्नोलॉजी की वजह से पूरा देश देख रहा था कि अंदर गुंडे खुलेआम घूम रहे हैं कैंपस के अंदर, पुलिस बाहर गेट पे खड़े होकर के ये दावा कर रही थी कि उसको वाइस चांसलर की इजाज़त नहीं मिली है। <coughs> तो अगर वाइस चांसलर की इजाज़त एक विश्वविद्यालय में ज़रूरी थी तो जामिया में क्यों नहीं ज़रूरी थी? ये इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ये सारे फैसले नॉर्थ ब्लॉक में किए जा रहे थे, नंबर एक।
हम्म।
नंबर दो, आपने shaheen bagh का जिक्र किया। shaheen bagh मुझे लगता है कि शुरू के दो तीन दिन बाद हटा दिया जाना चाहिए था, क्योंकि shaheen bagh की वजह से एक तो कई लाख लोगों को जो रोज़ उधर से आ जा रहे थे उनको दिक्कत हो रही थी, उनके रास्ते बंद थे, बाजार बंद थे, दुकानें बंद थीं। लेकिन सरकार ने या दिल्ली पुलिस ने क्यों नहीं हटाया? उसकी वजह थी कि दिल्ली का चुनाव चल रहा था और आप देखिए कि जो सत्ता पार्टी है उसने shaheen bagh को ही एक सिंबल बना लिया था। shaheen bagh को पोलराइज करने के लिए सबसे बढ़िया उनका वो था।
पोलराइज करने के लिए एक
उनके मंत्री, उनके नेता, यहाँ तक कि खुद अमित शाह जी जब भी अपने भाषण दे रहे थे तो shaheen bagh का ऐसे जिक्र कर रहे थे जैसे कोई एनिमी एरिया है।
जी।
shaheen bagh सही है कि हर समूह को आप प्रोटेस्ट करने का अधिकार है, लेकिन उसके साथ ये भी सही है कि जो सड़क इस्तेमाल करते हैं उनका पहला अधिकार है कि सड़क पर उन्हें चलने दिया जाए, लेकिन उनका चलना रोक करके और प्रोटेस्टर्स को लगातार वहाँ रख करके एक तरह से पूरे माहौल को सरचार्ज करने की कोशिश की जा रही थी। और आपने सही कहा कि वो shaheen bagh तो एक, जिसे आप कह सकते हैं ना कि एक बड़ा ललचाने वाला वो था। और वो मुझे पहले दिन से जब मैं shaheen bagh जाता था तो मुझे लगता था कि इसी मॉडल को कहीं दूसरी जगह रेप्लिकेट किया जा सकता है। CAA के समर्थक ही कहीं बैठ जाएं, कनाट प्लेस में ही दो सड़कें घेर के बैठ जाएं कि हमारा भी अधिकार है प्रोटेस्ट करने का है, प्रदर्शन करने का।
नहीं, उस तरह से जुलूस तो निकाले गए, मतलब सिर्फ दिल्ली में नहीं कहीं।
<clears throat> जी जी हाँ, कई जगह उन्होंने जी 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 लेकिन shaheen bagh को फिर जाफराबाद में आकर के मेट्रो स्टेशन पर उसको रेप्लिकेट करने की कोशिश की गई और वो जिस चिंगारी की ज़रूरत थी वो चिंगारी मिल गई। ये बात सही है कि उस समय ट्रंप चूँकि शहर में थे तो ये एक लॉजिकल नहीं लगता कि जो सत्ता पार्टी थी वो उस समय दंगा कराना चाहती। लेकिन ये भी सही है कि आप हीट को एक निश्चित उस आप तनाव को एक निश्चित सीमा तक ले आते हैं, फिर वो आपके आपके बाहर हो जाता है, वो आपके कंट्रोल के बाहर हो जाता है।
तो एक सीमा के बाद आप खुद कंट्रोल बाहर।
तो ये ना भी चाहते थे तब भी वहाँ पर वो घटनाएं हुई। जा कर के एक नेता ने पहले धमकाया कि तीन दिन के अंदर हट जाओ नहीं तो हम हटाएंगे। <clears throat> कुछ लोग बैठने भी लगे, CAA के समर्थक भी वहाँ जाके बैठने लगे, दोनों के बीच पथराव हुआ। और
देखिए, आप आप लगातार आप करीब तीस साल से ज़्यादा आप यूपी में सर्विस में रहे और जो यूपी बहुत कम्युनली सेंसिटिव एरिया रहा। मेरठ के समय आप गाज़ियाबाद में पोस्टेड थे तो आपको बहुत करीब से आपने देखो देखा है।
तो जो पास्ट और जो प्रेजेंट में जो कनेक्शन आपको दिखता है, ख़ास तौर से कि पुलिस पॉलिटिकली उनको इंटरफियर किया जाता है पुलिस के काम में, तो कितनी कंटिन्यूटी आपको लगातार दिखती आई है और इसको स्ट्रक्चरली कैसे रिजॉल्व किया जा सकता है?
देखिए, <clears throat> एक डेमोक्रेसी में ये बहुत स्वाभाविक है कि जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वो कुछ ना कुछ पुलिस के कामों में हस्तक्षेप करेगी। इस तरह की आप कल्पना नहीं कर सकते कि पुलिस किसी वैक्यूम में, किसी शून्य में काम करने लगे, थोड़ा बहुत तो हस्तक्षेप होगा ही। लेकिन ऐसा हस्तक्षेप जैसा अभी दिखाई दिया, ऐसा हस्तक्षेप पहले मैंने नहीं देखा था। दूसरी चीज़ ये है कि जो सबसे बेसिक चीज़ है, देखिए उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पहला मेजर राइट उन्नीस सौ इकसठ में जबलपुर में हुआ।
जी।
मुझे एक फेलोशिप मिली थी तो मैंने देश के पंद्रह बीस मेजर राइट्स को स्टडी करने की कोशिश की और मैंने ये पाया कि हर राइट में एक सामान्य चीज़ थी, हर जगह एक चीज़ हर जगह मौजूद थी और वो थी माइनॉरिटीज़ की शिकायत। हर जगह माइनॉरिटीज़ को ऐसा लग रहा लगा कि पुलिस ने वो सब किया जो उसे नहीं करना चाहिए था और वो सब नहीं किया जो उसे करना चाहिए था। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी असफलता भारतीय पुलिस की हो सकती है कि आज़ादी के बाद जब हमने टू नेशन थ्योरी को नकारते हुए एक धर्मनिरपेक्ष भारत के का निर्माण किया तो सारी संस्थाओं को उसको मजबूत करना चाहिए था, उस धर्मनिरपेक्ष संविधान को और भारतीय समाज को। लेकिन दुर्भाग्य से हमारी सारी संस्थाएं इसमें बड़ी, जिसे आप कह सकते हैं कि लचर किस्म की भूमिका निभाती रही। खासतौर से पुलिस से तो हमेशा ये शिकायत रही कि उसने माइनॉरिटीज़ को उनकी लाइफ और प्रॉपर्टी के प्रोटेक्शन के लिए जो
पुलिस में भी कुछ खास फोर्सेस के बारे में अक्सर शिकायतें मिलती है। यूपी के कॉन्टेक्स्ट में पीएसी जो प्रोविंशियल आर्म्ड कांस्टेबुलरी है उसके बारे में बहुत स्पेसिफिक चार्जेस हुए कि वो ज़्यादा और फोर्सेस की तुलना में ज़्यादा कम्युनली ओरिएंटेड है। इसको आपने किस हद तक आपने सही पाया?
देखिए, इसमें कोई शक नहीं कि पीएसी का रोल अक्सर संदेह के घेरे में रहता है, मतलब मशकूक रहते हैं, इसमें कोई शक नहीं।
इसके पीछे कारण क्या है?
कारण तो कई हैं, एक लंबी बहस की ज़रूरत पड़ेगी।
जी,
एक तो उसमें जो माइनॉरिटीज़ का, खासतौर मुसलमानों का जो रिप्रेजेंटेशन है वो बहुत कम है, और उसे भी कम है।
औरों से भी कम है।
मतलब उत्तर प्रदेश पुलिस के मुकाबले जो पीएसी है उसमें मुसलमानों का प्रतिनिधित्व तो बहुत कम है। मैंने कई बार ये रिकमेंड किया है कि ये हमें बढ़ाना चाहिए। दूसरी चीज़ है कि पीएसी एक बड़े, जिसे आप कह सकते हैं कि सेक्लूडेड, आइसोलेटेड माहौल में एक किसी भी पैरामिलिट्री फोर्स को उसी तरह रहना चाहिए, इसमें तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन उनको लीडरशिप भी शायद अच्छी इस तरह इस अर्थ में नहीं मिली, ऐसी लीडरशिप जो उनसे जा करके उनको ट्रेन कर सके, उनको एजुकेट कर सके, उनको सेंसिटाइज कर सके। ये सब बहुत, मतलब ये एक लंबे डिस्कशन का विषय हो सकता है। लेकिन ये तो सच्चाई है जो आप कह रहे हैं कि पीएसी की भूमिका ज़्यादातर दंगों में संदिग्ध रही।
तो पुलिस फोर्स में, चाहे पीएससी हो या बाकी पुलिस फोर्सेस में, यूपी की हो या बाहर, जो मुसलमान हैं एक तो कम होते हैं और जितने भी हैं उनमें मुसलमान होने का बोध क्या उन पे ज़्यादा प्रेशर के तौर पे एक्ट करता है कि उनको दिखाना पड़ता है, क्या प्रेशर ऐसा होता है उन पे कि उनको दिखाना कि वो मुसलमान के तौर पे नहीं एक्ट कर रहे हैं, लेकिन एक सेक्युलरिज्म का मतलब सेक्युलर होने का जो प्रेशर है वो उन पे ज़्यादा होता है बगैर और कम्युनिटीज़ के ऑफिसर्स पे?
असल में देखिए, ये एक बड़ी गंभीर एक सोशियो साइकोलॉजिकल एनालिसिस की मांग करता है।
जी।
मैंने ये देखा, जैसे जब अक्सर मैंने पाया कि जो आईपीएस अफसर, जो मुस्लिम आईपीएस अफसर थे, वो सांप्रदायिक दंगों में बड़े, जिसे आप कह सकते हैं कि एक बहुत ज़्यादा सक्रिय नहीं हो पाए। वो सिर्फ आईपीएस अफसर, आईएएस अफसर भी मैंने देखे जो मुस्लिम आईएएस अफसर थे, वो बहुत सक्रिय नहीं हो पाए।
उनको शायद भय होता है कि अगर ज़्यादा सक्रिय होंगे तो उन पे चार्ज लगेगा कि आप कम्युनली,
आप एक जी जी बिल्कुल सही, बिल, बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि उनको तो फ़ौरन कहा जा सकता है चूँकि मुसलमान है इसलिए इस तरह की बात कर रहे हैं, तो वो एक उनके मन में संकोच या एक सीमा उनकी ये हमेशा रही है, ये बात तो सही कह रहे हैं।
इसलिए आप
लेकिन ये असल में ये पूरा एक बड़ा कॉम्प्लिकेटेड मामला है। मैं तो ये कहूँगा कि देखिए, हज़ार साल से ज़्यादा जो हिंदुओं और मुसलमानों के बीच जो रिश्ते रहे इस देश में, जिनसे जिनकी वजह से बहुत अच्छी चीज़ें बनी। आप स्कल्पचर ले लें, पेंटिंग ले लें, म्यूज़िक ले लें, यहाँ तक अपने हाँ क्यूजीन, पॉलिटिकल सिस्टम, हर जगह आपने दोनों ने मिलजुल के बहुत अच्छी चीज़ें बनाई।
नहीं, पॉलिटिकल सिस्टम बनी, बिल्कुल।
लेकिन इसके बाद दोनों में कहीं ना कहीं आपस में एक कॉन्फ्लिक्ट भी रहा। ये कहना बड़ा सिंप्लीफिकेशन, सरलीकरण होगा कि ये सिर्फ एक अच्छी चीज़ें रचते रहे, लड़ते नहीं, ये लड़ते भी रहे और वो लड़ाई अभी भी जारी है। और एक आ, आपने उसका
लड़ाई शायद नेचुरली ज़्यादा होने के बावजूद उस मतलब नहीं ना होकर उसको एक्सप्लॉइट ज़्यादा किया जाता है पॉलिटिकल पावर्स द्वारा।
जी हाँ, अगर अगर उसका आप इस्तेमाल, जैसे अंग्रेज़ों ने भी उसका इस्तेमाल किया। अंग्रेज़ों के आने के पहले जो कॉन्फ्लिक्ट था वो बुनियादी तौर पर राज्यों के बीच होता था। एक मुस्लिम राजा और एक हिंदू राजा आपस में लड़ते थे।
लेकिन क्या आपको लगता है कि आप जितने साल पुलिस में रहे आपने देखा कि अंग्रेज़ों की बात तो गई गई, लेकिन बाद के जो सरकारें रहीं उन्होंने भी इस चीज़ को अपने पॉलिटिकल पावर को कंसोलिडेट करने के लिए इस जो डिफरेंसेस हैं इसको ज़्यादा बढ़ाया भड़काया?
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। देखिए, ये मुसलमानों को अमूमन एक वोट बैंक के तरह लिया गया, उनके मन में असुरक्षा की भावना पैदा करके उनको जो मुख्य धारा है उसमें शरीक ना हो करके वो अलग थलग पड़े रहे, तो उसका एक पॉलिटिकल इस्तेमाल कुछ लोगों ने किया और उसका खामियाजा भी देश ने भुगता। आखिर ये क्यों हुआ? आप ये सोचें ना कि हमने एक संविधान बनाया जो धर्मनिरपेक्षता की बात करता था, लेकिन हमारे सारे जो नीचे हमारी सारी संस्थाएं थी, चाहे वो शिक्षा हो, चाहे न्यायपालिका हो, चाहे पुलिस हो, चाहे पत्रकारिता हो, ये उस जहर से मुक्त नहीं हो पाते। ये वो जहर आपको सांप्रदायिकता का कहीं ना कहीं दिखता ही है। तो ये सत्तर पचहत्तर साल, आप तो आज़ाद हुए भी हमें सत्तर साल से ज़्यादा हो गए, हम कहीं ना कहीं इस मोर्चे पर बहुत सफल नहीं हो पाए। और वो सांप्रदायिक दंगों में जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है वो ये है कि इंडियन स्टेट वहाँ पुलिस के द्वारा रिप्रेजेंट होता है। चौराहे पर आपको पुलिस का एक सिपाही दिखाई देता है, वही इंडियन स्टेट होता है। अगर वो बायस तरीके से व्यवहार करता है, अगर वो माइनॉरिटीज़ के मन में असुरक्षा पैदा करता है, तो निश्चित रूप से उनका उनकी आस्था ख़त्म होती है उस संस्था में। और पुलिस में आस्था ख़त्म होने का मतलब भारतीय राज्य में आस्था ख़त्म होना, भारतीय राज्य से उनके स्टेक्स ख़त्म होते हैं।
<coughs> जी।
तो ये अपने आप में एक बड़ी खतरनाक स्थिति है जिसके बारे में हमें गंभीरता से सोचना चाहिए।
जी you know आपने बात की थी अभी थोड़ी देर पहले कि जब भी दंगे होते हैं तो ज़्यादा जो विक्टिम्स होते हैं वो माइनॉरिटी कम्युनिटी से होते हैं। दिल्ली के दंगों में भी अगर आप देखने को मिलता है कि 50 के ऊपर जो मृत्यु हुई है उनमें से लगभग वन थर्ड टू थर्ड का रेशियो है। तो ये आपने जो दंगों को स्टडी किया है, जो आप पोस्टेड थे, तो आपने क्या देखा है कि मतलब एक ये कोई एक ओवरऑल एक ट्रेंड है क्या?
असल में देखिए, दिल्ली के दंगों से ही चलें या हम दूसरे दंगों की बात कर लें फिर दिल्ली तक आएँ।
जी। जी बिल्कुल, हाँ बिल्कुल।
देखिए, बड़ी सीधी सी बात है। मैंने करीब जितने उन्नीस सौ इकसठ के बाद जितने मेजर राइट्स थे लगभग सबको गहराई से अध्ययन किया। मुझे एक साल की फेलोशिप मिल गई थी तो उसमें मुझे काम करने का मौका मिला।
जी।
मैंने दो तीन चीज़ें देखी। एक तो लगभग हर दंगे में, हर बड़े दंगे में मरने वालों में न सिर्फ ज़्यादा मुसलमान थे बल्कि वो कई बार तो दो तिहाई या तीन चौथाई मुसलमान थे। और लेकिन हर दंगे में जो पुलिस की कार्रवाई हुई, पुलिस मतलब मैं भारतीय राज्य फिर कहूँगा, पुलिस की जो कार्रवाई हुई वो मुसलमानों के खिलाफ ही हुई। यानी अगर मरने वालों में सत्तर परसेंट पचहत्तर प्रतिशत मुसलमान थे तो गिरफ्तार भी पचहत्तर प्रतिशत मुसलमान हो रहे थे, पचहत्तर प्रतिशत तलाशियाँ भी मुसलमानों के घर की ही हो रही थी। तो ये एक तरह से कहीं से भी आप इसको लॉजिकल नहीं समझ सकते कि अगर मुसलमान ज़्यादा मर रहे हैं तो स्वाभाविक ही है कि हिंदुओं की ज़्यादा गिरफ्तारी होनी चाहिए, ये नहीं होती। और जो पुलिस दूसरे वो वो कुछ मेरा अपना मानना है कि जब दंगे होते हैं तो कुछ देर तक तो हिंदू वर्सेस मुस्लिम होते हैं, लेकिन थोड़ी देर बाद वो मुस्लिम वर्सेस पुलिस हो जाते हैं।
तो इसके पीछे क्या है, कोई कम्युनल बायस है क्या? जी। यही चीज़ आपको दिल्ली में भी देखने को
हाँ, ये ये दिल्ली में देखने में, देखिए मैंने बड़े गौर से अखबारों को पढ़ करके, विजुअल्स देख करके और मौके पे जा करके समझने की कोशिश की।
जी।
मुझे इस मामले में कोई शक नहीं है कि शुरुआत मुसलमानों ने की जाफराबाद में। जाफराबाद में जहाँ ये जब दंगे शुरू हुए वो शुरुआत हाँ वो एक जी जी एक रात में उनके तरफ से आया, लेकिन शुरुआत जो वो तो ये कह के चले गए कि अड़तालीस घंटे या बहत्तर घंटे में हटा लो नहीं तो हम फिर आएंगे, लेकिन उनके आने के पहले ही शुरू हो गया।
तो वो प्रोवोकेटिव जो भारतीय जनता पार्टी के जो नेता थे उनकी तरफ से प्रोवोकेशन नहीं आया था। जी।
तो शुरुआत तो इन्होंने कर दी, इसलिए शुरू का जो आप फर्स्ट राउंड देखेंगे उसमें ज़्यादातर मुसलमान, ज़्यादातर हिंदू मरे हैं, लेकिन थोड़ी ही देर बाद वो हिंदू वर्सेस मुस्लिम ना रह करके पुलिस वर्सेस मुस्लिम हो गया। और आपने देखा होगा कि पुलिस पथराव कर रही है भीड़ पर, सामने से मुसलमान पथराव कर रहे हैं, इधर से पुलिस पथराव कर रही है, और पुलिस के साथ कुछ नागरिक भी हैं, वो नागरिक निश्चित रूप से हिंदू हैं, तो हिंदू और पुलिस मिल करके मुस्लिम भीड़ का मुकाबला कर रहे हैं।
तो ये यही पैटर्न आपको बाकी उत्तर भारत के,
जी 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 वो कुछ दिनों बाद, वो दुर्भाग्य है कि कुछ दिनों बाद वो पुलिस वर्सेस मुसलमान हो जाता है, हिंदू वर्सेस मुसलमान जो पुलिस वर्सेस मुसलमान हो जाता है। तो ये अपने आप में एक ख़तरनाक चीज़ है। पुलिस को अपनी न्यूट्रलिटी बनाए रखनी चाहिए, पुलिस को दोनों के साथ बराबर सख्ती या बराबर नरमी दिखानी चाहिए, और पुलिस कम से कम दिखनी नहीं चाहिए कि वो पुलिस पार्टीजन है, लेकिन दुर्भाग्य से ये नहीं हो पाता।
तो पुलिस कैसे नॉन पार्टीजन फंक्शन कर, कर सकती है? पुलिस तो आखिरकार पॉलिटिकल <coughs> लीडरशिप से गाइडेंस लेती है, उसके इंस्ट्रक्शंस फॉलो करती है।
देखिए, जैसे इस मामले में दिल्ली वाले में तो कुछ हद तक ये बात सही हो सकती है कि कोई इस तरह की गाइडेंस रही हो, लेकिन ज़्यादातर दंगों में जहाँ पॉलिटिकल लीडरशिप इन्वॉल्व नहीं थी वहाँ भी मैंने देखा, क्योंकि उसके लिए कई चीज़ें ज़रूरी थी। एक तो पुलिस में जो मुसलमानों का, मैं माइनॉरिटीज़ नहीं कह रहा हूँ क्योंकि दूसरी माइनॉरिटीज़ की ये प्रॉब्लम नहीं, बेसिकली मुसलमानों की समस्या है।
नहीं, दिल्ली में सिखों के खिलाफ भी हमने दंगे देखे, उसमें भी पुलिस ने पार्टीजन रोल प्ले किया था।
हाँ हाँ, लेकिन वो एक हाँ पार्टीजन रोल किया, पर वो एक डिफरेंट सिचुएशन है उस।
हाँ, वन ऑफ था, लेकिन था वो भी।
हाँ जी जी सही है। तो एक तो उसमें रिप्रेजेंटेशन नहीं है, दूसरे हमारी ट्रेनिंग कहीं ना कहीं डिफेक्टिव है। ट्रेनिंग में कहीं ना कहीं हम उन्हें ये नहीं समझा पा रहे हैं कि भाई खाकी कपड़ा पहनने के बाद तुम हिंदू,
आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो हम उनको कन्वे नहीं कर पाते।
हाँ मतलब आप हिंदू या मुसलमान नहीं रह गए। एक बार आपने खाकी कपड़ा पहन लिया तो आप एक स्टेट की एजेंसी है, हाँ रिलीजियस न्यूट्रलिटी हो गई और एक सेकुलर स्टेट के आप एजेंट हैं, आपको उसकी तरफ से काम करना पड़ेगा।
रिलीजियस न्यूट्रलिटी हो गई आपकी।
तो ये मतलब बहुत सारी चीज़।
यही चीज, इसी तरह का आपने बिहेवियर, आपने तो हाशिमपुरा के ऊपर किताब भी लिखी है, तो क्या यही भी देखने को मिला था? मैं कोइंसिडेंस की बात है कि 87 का जो दंगा था वो मैंने खुद कवर किया था, सिर्फ हाशिमपुरा ही नहीं बल्कि मलियाना का भी जो कार्नेज था उसको भी कवर किया था। और जिस तरह से पूरा बड़ा था, उसके पहले भी 82 में जो मेरठ में जो दंगे हुए थे, जो शाहगासा इलाके से शुरू हुआ था, वो भी मैंने देखा था बहुत करीब से। तो एक टारगेटेड तरीके से हाशिमपुरा में खास तौर से देखने को मिला था।
वही जो बात मैं कह रहा हूँ, देखिए हाशिमपुरा या जो उस मई के जो दंगे थे मेरठ के, वो बेसिकली तो हिंदू मुस्लिम दंगों के तौर पर शुरू हुए, लेकिन हाशिमपुरा आते आते वो पुलिस मुस्लिम कॉन्फ्लिक्ट हो गई।
जी। जी। बाद में पुलिस और जो मौतें हुई थी वो तो पुलिस के हाथ,
वो पुलिस के हाथ से हुई थी, बयालीस मुसलमानों को पुलिस अपना पीएसी उठा के ले गई और ले जाके मार दिया। तो ये एक जो मैंने पहले अभी निवेदन
हाशिमपुरा का केस बहुत लंबे समय तक चलता रहा।
जी जी।
अल्टीमेटली जाके ये विडंबना है कि जो हाईएस्ट ऑफिसर जिनके खिलाफ कुछ एस्टैब्लिश हुआ कोर्ट में, वो एक सब इंस्पेक्टर रैंक के मेरे ख्याल से थे। तो बाकी सीनियर तो बाकी सीनियर ऑफिसर्स का पूरी तरह से एब्जॉल्व हो गए।
मैं तो मैंने लिखा, मैंने यही लिखा अपनी किताब में जी।
तो सिस्टम में कहाँ डेफिशिएंसी है, अकाउंटेबिलिटी क्यों नहीं है?
असल में वो हाँ असली चीज़ ये है कि हमारे यहाँ जो मैं दो तीन बातें आपसे अभी निवेदन कर रहा था, उसमें एक ये भी मेरा निवेदन है कि हमारे यहाँ कोई सिस्टम में इनबिल्ट अकाउंटेबिलिटी का कोई मतलब इंस्टीट्यूशनलाइज्ड अकाउंटेबिलिटी नहीं है।
जी। जी।
ये एक नेशनल इंटीग्रेशन का काउंसिल जो अब तो निष्क्रिय है, लेकिन मिसेज इंदिरा गांधी के ज़माने में इसकी बड़ी मीटिंगें होती थी।
जी।
श्रीनगर की एक मीटिंग में उन्होंने ये तय किया था, एक जो मेजर फैसला था कि जहाँ भी कम्युनल राइट होगा उस ज़िले के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और सुपरिटेंडेंट पुलिस को उसके लिए जिम्मेदार ठहराया जाएगा और उन्हें सज़ा दी जाएगी। लेकिन मैं तो जैसे हाशिमपुरा का आपने जिक्र किया कि जो मैं सबसे सीनियर ऑफिसर जिसको सज़ा मिली वो एक सब इंस्पेक्टर था। मैं छत्तीस सैंतीस साल आईपीएस में रहने के बाद ये नहीं स्वीकार कर सकता कि एक सब इंस्पेक्टर के हुक्म पर उसके जवान जाकर, हाँ वो नहीं हो सकता,
हम्म। हाशिमपुरा जैसा जहां बयालीस लोग मारे गए, सब इंस्पेक्टर नहीं तय कर सकता।
नहीं कहता है। तो उसमें जो सीनियर ऑफिसर्स थे उनको छोड़ दिया गया।
तो आपने तो उस केस को बहुत परस्यू किया था, तो क्या वजह था कि सब इंस्पेक्टर के ऊपर कोई अकाउंटेबिलिटी, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं पिन हो पाई?
जी नहीं, सब इंस्पेक्टर के ऊपर के किसी अफसर पर। उसकी वजह ये थी कि वो सीआईडी जिसने इन्वेस्टिगेशन किया था वो डे वन से इस काम में लगी हुई थी कि इसको किस तरह से ध्वस्त कर दिया जाए, ये केस ख़त्म हो जाए।
जी। हम्म।
लेकिन वो केस ख़त्म नहीं कर पाए। तो वो जो अंतिम जिसे कह सकते हैं कि बेशर्मी जिसे आप कह सकते हैं, कि उन्होंने सत्रह अठारह लोग जो एक रिकॉर्ड में साबित हो गया कि ये उस सेक्शन या उस प्लेटून के पार्ट थे जिसने कार्रवाई की, उन लोगों को उसमें नॉमिनेट कर दिया, उनके खिलाफ चार्जशीट लगा दी, उन्हीं को सज़ा हो गई। <clears throat> लेकिन उनके पीछे कौन थे? अच्छा, ये भी कोई मुश्किल काम नहीं था। मैंने तो अपनी किताब में जब मैं काम कर रहा था तो मैं उन लोगों तक पहुंच गया था जो इसके पीछे थे, लेकिन जाहिर है कि इन्वेस्टिगेशन जो एजेंसी कर रही थी उसको ये सब कार्रवाई करनी थी, उन्होंने नहीं किया कुछ।
जी।
तो ये तो एक जिसे आप कह सकते हैं कि डिलिबरेट एफर्ट था उन्हें बचाने का। लेकिन उसके अलावा भी आप देखिए चौरासी के दंगों में किन पुलिस अफसरों को सज़ा हुई, बाबरी मस्जिद गिराने पर किन पुलिस अफसरों को सज़ा हुई। पुलिस अफसर से मेरा मतलब मजिस्ट्रेट्स भी जोड़ लीजिए जहाँ डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट वाला सिस्टम है।
जी।
तो ये तो हमारे सिस्टम में ही समस्या है कि कोई अकाउंटेबिलिटी का इंस्टीट्यूशनलाइज्ड इनबिल्ट सिस्टम नहीं है जिसमें कि हर दंगे के बाद।
तो जिस दिशा में हिंदुस्तान की राजनीति जा रही है उसमें क्या किया जा सकता है कि इन इम्परफेक्शंस को करेक्ट करने के लिए?
देखिए, इसमें तो बहुत मेजर पुलिस रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। <clears throat> दुर्भाग्य से पुलिस रिफॉर्म्स हमारे सारी पॉलिटिकल लीडरशिप के लिए <clears throat> सबसे लास्ट प्रायोरिटी रहती है।
जी।
हम पुलिस रिफॉर्म्स की जब बात, मॉडर्नाइजेशन की बात करते हैं, चाहे ये सरकार हो चाहे इसके पहले की सरकारें रही हो, तो हम सिर्फ ये सोचते हैं कि उनको ज़्यादा गाड़ियाँ दे दो, बेहतर हथियार दे दो, ज़्यादा अच्छे कम्युनिकेशन इक्विपमेंट दे दो, तो मॉडर्नाइजेशन हो जाएगा। मॉडर्नाइजेशन तो उनके मन का सुधार है, मॉडर्नाइजेशन तो उनका जो पूरे सोचने का तरीका है उसको बदलने का नाम है। वो हम वो हमारी लास्ट प्रायोरिटी रहती है। जो इस समय सरकार है उसकी भी कोई खास प्रायोरिटी नहीं है, और इसके पहले की सरकारों की भी इस दिशा में मैंने कोई खास उनकी सक्रियता नहीं देखी।
तो हम जो आगे वाले जो आने वाला जो वक्त है, क्या हम हम कोई रीजनेबली एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कोई सुधार की?
नहीं करना चाहिए कि मुझे लग रहा है कि अब बहुत हो गया है। सिस्टम एक हद तक तो चीज़ें झेल सकता है। जैसे अब आप देखिए जो इस बार दिल्ली के दंगे हुए, उनसे पूरी हमारी अंतर्राष्ट्रीय छवि खराब हो गई, पूरी दुनिया में थू-थू हो रही है।
जी।
यूनाइटेड नेशंस के ऑर्गेनाइजेशन से लेकर के और यूएसए, यूरोपियन यूनियन, हर जगह हमारी छीछा लेदर हो रही है।
बिल्कुल। बहुत बहुत वो अलग अलग राष्ट्र कंडेम कर रहे हैं जिस तरह से।
मुस्लिम कंट्रीज अगर करते तो आप चलिए उनको कह सकते थे कि साहब ये तो एक कम्युनल वो है, लेकिन जो बाकी दुनिया है वो भी आपको कंडेम कर रही है। तो इसको एक ग्लोबल वर्ल्ड में मुझे नहीं लगता है कि हम बहुत दिनों तक इसे झेल पाएंगे। हमें इसमें चेंज तो करना ही पड़ेगा।
चलिए, आपके मतलब इस उम्मीद की उस पर कड़ी पॉइंट पे हम इस आपके साथ बातचीत को कंक्लूड करते हैं। राय साहब, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। हिंदुस्तान के इतिहास में गुजरात 2002 के सांप्रदायिक दंगों को भारत का पहला लाइव टेलीविज़न रायट कहा गया था। तब यह माना गया था कि ऐसे रायट्स और नहीं होंगे क्योंकि मीडिया सब कुछ तत्काल ब्रॉडकास्ट कर देगा और इससे पुलिस पे प्रेशर होगा कि ज़्यादा फुर्ती से काम करेगी। लेकिन अभी के दिल्ली के दंगों को हिंदुस्तान का पहला सोशल मीडिया युग का रायट कहा जा सकता है। दुख की बात है कि एकदम इंस्टेंटेनियस हर मोबाइल पे पिक्चर आ जाने के बावजूद भी पुलिस और पॉलिटिशियंस अभी भी उतने ही पार्टीजन निकले, लेकिन उनको अभी भी क्लीन चिट मिलता रहता है। नमस्कार।